आज की कहानी है भीड़ और आदर्श। एक रेस्टोरेंट में नाश्ता का समय बहुत भीड़ होती थी, इतने लोग आते थे। एक आदमी उस भीड़ का फ़ायदा उठा करके नाश्ता कर लेता था, पैसे दिए बिना वहाँ से चला जाता था। वो रेस्टोरेंट बड़ा फ़ेमस होते जा रहा था, उसका नाश्ता पॉपुलर होते जा रहा था। बहुत लोग आते थे तो एक आदमी वहाँ आया और देखा कि एक व्यक्ति है जो इस भीड़ का फ़ायदा उठकर नाश्ता कर लेता था और बिना बिल चुकाए, बिना पैसे चुकाए निकल लेता था। उस व्यक्ति को भी वहाँ का नाश्ता बड़ा अच्छा लगा, वो रोजाना आकर के नाश्ता करने लगा। दो, तीन दिन देखा उसने कि ये तो रोज ही आकर यहाँ फ्री में खा कर चला जाता है। वो व्यक्ति सोचता है फिलहाल मालिक से बात करे और बताए कि ये क्या हो रहा है, ये तो तुम्हारा नुकसान हो रहा, लेकिन मालिक से बात ही नहीं हो पाती थी, इतना भीड़ रहता था। एक दिन भीड़ थोड़ी कम थी, उसने कहा, भाई सुनो, आप मालिक हो इस रेस्टोरेंट के? उसने कहा, हाँ भाई, मैं ही यहाँ का मालिक हूँ। व्यक्ति ने कहा, आपसे बात करनी थी, आप जब फ्री हो जाए तो बता देना, आपसे दो मिनट बात करनी है। रेस्टोरेंट का मालिक आया तो उस आदमी ने कहा कि आपका तो नुकसान हो रहा है, मैं एक बिजनेस आदमी हूँ, आपको ये बता रहा। रोज एक आदमी आता है, भीड़ में बैठ कर खाता है और बिना बिल चुकाए चला जाता है। आपके वेटर और यहाँ काम करे लोग ध्यान नहीं देते इस बात का, और वो रोज ये काम करता है। तब रेस्टोरेंट के मालिक ने उसे जवाब दिया, मैं ये जानता हूँ ऐसा रोज होता है और आप पहले व्यक्ति नहीं हैं जो ये बता रहे। दरअसल इस रेस्टोरेंट में जो भीड़ है वो उसी के कारण है, मैं ये जानता हूँ वो यही ट्रैफिक के पास बैठकर भीख मांगता है। अब रही बात भीड़ की, तो वो रोज प्रार्थना करता है कि इस रेस्टोरेंट में भीड़ बढ़े और मैं भीड़ का फायदा उठाकर इस रेस्टोरेंट में खा लूँ। जवाब सुनकर उस आदमी का सोचने का नजरिया बदल गया और वो रेस्टोरेंट से चला गया। कभी कभी ऐसा होता है कि जो खुशियाँ हमें मिलती हैं वो किसी और का प्रार्थना से मिलती हैं। तो आपके जीवन में कुछ अच्छा हो रहा है तो भगवान के साथ साथ उस आदमी को भी धन्यवाद बोलो जिसने तुम्हें ये खुशियाँ दी हैं।